मैं क्यों बेंति होन लगा वी प्रफ प्रितन सिंग जीनों के साडिकोल वी द यह स्वाल आया के किला लोह गर घृथ्थि आ है तो एक बड़ा एम स्वाल है क्योंकि किला लोह गर जिड़ है यह सारीहन संक्ता नहीं पता है के सिक्स निच यह धी बड़ी महत्त है ए इन किला तो मैं वेर प्रवकीतन सिर्फ बेंटि करने लगा कि किरपा करके विस्थार सहत सानू एस कि ला लोगढ़रे और आज उकिस पुजिशन चखड़ा है किरपा करके चाह्ना पाउजी वी प्रवकीतन सिर्फ जी वाइक जी का खालसा वाइक जी किला लोगड़ बाबा बंदा सिंग जी वलों अपनी राजता नहीं बनाया गया सी सद्रूली ये बहुत एесयाश थान है जिते सतگरो सहबान जी दे तो बाद जिड़ा पहला सिक्का फालसा राज अपना हो दे बिच पहला सिक्षा उत्धे जारी होया खालसार आई दी मोर पहले होई ते मतलब ओ एक ऐसी जगा सी जित्व में भी क्या जनदा है कि जिड़ा जिम्मेर्दारी खक्त्म करन दा फरमान है और भी उत्व मी जारी हो गोड़े तो आवे ते बारे थोड़ा जिए एतिया स प्वार गड़ रखेया सी पर हले किला अंडर कंस्ट्रक्शन ही सी के शेर्शा सूरी हार गया ते फिर मगलाना राज दुबारा हो गया ते उस वेले फिरे खंडरा दी हालत दे विच कुछ समेच बदल गया ते फिर उस तो बाद मुखलिस खान एक जनरल सी गा शाजहान दा जड़ा जनरल सी उन्हों उन्हें हुकम देता कि इस जगह दे उत्ते मैं गर्मियां दे विच अक्सर शिकार खेड़न लई जानदा यह फॉरस्ट एरिया है वी जी पहली स्लाइड तो तुसी काइंडली स्लाइड शो शुरू कर दें तो पहली है यह आ रही है इस तो पहला किड़ी सी ने जी स्लाइड शो मैं कह रही है जी स्लाइड शो पे जया तो पीपीटी ओ देखो एक उत्ते जड़ा है ओ मुखलिस खान नो हुकम कीता शाह जहान ने कि इस जगह दे उत्ते एक किला हवेलीन उमा किला बनाया जावे को कि शाह जहानों ते शिकार खेड़न ज क्योंकि पंजाब दा इलाका जड़ा है ओ उना दे लही बहुत इंपॉर्टेंट सी और उस चीजनों त्यांच रख देया हुएं और इसे लाके ची शिकार खेड़ देशन मैं एक जस्ट असाइड जाके इक इन्फरमेशन आप दी देना अलसांजी कर देया एक पाकिस्तान दे वीच जिला है शेखुपुरा ओ सारा बार दा इलाका पाव जंगल दा इलाका उंदा सी ते अकबर दा बड़ा मन पाउंदा इलाका सी शिकार खेड़न वासते क्योंकि उत्फे जंगली जानवर बात उंदे सांग तो उना दे विच उसने उत्फे एक छोटा जया किला बनवाया ते उस अलाके दा नाम उस शैर दा नाम जड़ा है ओ शेखुपुरा रख्या क्योंकि ओदे शैजादे जहां गीर दा करदा नाम शेखु सी क्योंकि ओशेख साव दे अशीरवाद दे नाल पैदा होया सी तो ए जंगल दा इलाका है अंजी वीच नेक्स स्लाइड करओं झी। तो और शाधियस लाके दे विक्च वीच उ ellas फिकर खितने जंदा सी थिकिए शागाद मन पांदा या शी जिरे वीच वीच वा सिकर खितना कॉनदा सी ए पहादा दे बिलकोल त्हले जीडे शेखली मैपfel करो सिकूद suburbsूपूबयरा मेयद अmmu तो दे विच्छ ओ शिकार खेटन आंदा सी है जी नेक्स स्लाइड करो जी जड़ा मैप हैगा तो मुव करो जड़ा इन्हों तो जड़ा इलाका है यह बिलकुल पैरा दे विच्छ है अद्दा इलाका है जो का लेसर फॉरेस्ट जड़ा हैगा ओ दे विच्छ पैंदा है इस ड़़ेदे लाके दे नाल बाबा बंदा सिंग बहादर बड़ा चंगी तरह वाकफ सी क्योंकि उन्हें सड़वेदे लाके विच आके उस्मान खान नो जिसने पीर बुद्धु शाह नो तकलीफ देके शहीद देता सी किता सी उन्हों सजा दिती सी ते इस सारे लाके द सफ दाओं चंगी तरह वाकफ सी तो उन्हें इस इस आके था नो लोगड़ दानाम देता तो यंटनू अपनीThen बनान दा विचार पहला उन्हें सरहांदनों अपनी राजदानी बनाने विचार बनाया तो फिर उन्हें विचार बदल के एक सेफ अलाका देख के लोगड़नों अपनी राजदानी बनाया लोग अट दे विच आके जदों उन्हें अपनी राज़तानी बनाया इत्थे तकरीबन जिन्हों कहने हैं के सारा शाही खजाना लुटिया होया जो सी मुगलां तो सारा उन्हें इत्थे शिफ्ट की था ते इत्थे ले आके उसने क्या जन्दा है के जमीन दे विच दबा के रखिया पर जड़ा ए लाका सी ये बड़ा सेफ सी गा क्योंके एक टापू दी शकल दे विच सी गा दो नदियां दे आले दौले उन लंगदियां सी एक पामो वाली खाड़ का लांदी सी दूजी डसका वाली खाड़ का लांदी सी ते एदा जो लोकेशन है इस डोरे तो गरीब बती किलोमीटर नाहन तो हम एकती किलोमीटर ते पौंटा साथ हों एंधिव बैधित किलोमीटर ही गूंते एक सी खाड़ी यह ओदो दोशनाशाञा है तो ये दे वेचे फौजी दिरिष्टी दे उत्तों एदी इंपॉर्टेंस किनी होएगी तो ये ओ ये आसक स्थान है जिते एक होर बड़ी वड़ी लड़ाई बाबा बंदा सिंग बहादरवलों कीती गई ये तगरीबन अगस्त स्टंबर दो जार दस दे वेचे जदों बहादर शाह साउथ तों आके अजमेर पहुंचिया उन्हों बाबा बंदा सिंग बहादर दे जो कारना में अन्नोना दी खबर मिली ते फिर उस तो बाद उन्हें सारी फाज एकठी करनी शुरू कर देती तो तक्रीबन अगस्त स्टंबर तों है चड़पा शुरू हो गई या पहल के चंकायर साहीड वी चोया सी सिखाने शलाह किती ते बंदा सिंग बहादर नु बिल्कुल तेन मिने दी लड़ाई तो बाद राशन पानी पैसा सब कुछ खتم हो चुपका है ते ओथ उसी आके इतो निकल जाओ ते ओथो निकल गया जड़ा बिलकुल नाल नाहंदा ओला का पेंदा सी नाहंदा राजा जिन्हों बर्फी राजा भी क्या जांदा सी ओस इलाके दे विच पेस बदल के बिलकुल दर्वाजे दे मुगल फाजां बैटरियां दे नक दे थलों निकल के उद्दर नो पाज़ गया ते पिछे उसे तरही ओदी ड्रेस पाके कुछी थांदे उते एक सिख नो बिठा देता गया ताके उन्हान पता लगे उन्हों फढ़ ले आ गया खीर ते जदों फढ़के ते इन्हान पता लगया बड़ा जशन मनान तो बाद के बंदा सिंग बहादर था है यह नहीं ता फिर एक वरी बड़ा सोग पैगया ते बहादर शाह जिएंदा है ते एक किला जड़ा उन्हें दोबारा बनवाया है और पका किला है इन्हों पूरी तरह तो आ देता ते रड़ा मिदान कर देता तो एदा कोई भी निशान उते रहे ना देता तो बाद भी लुटे रहे जा जाके वहाद करके के बंदे बादर ने उत्थे जाल रहा है उस दा अंदर दा दरिश इस तो अगली स्लाइड दे विच है बिलकुल छोटा जाया तुसी अंदाजा लगा सकते हो कि असी अपने विरसे दे परती किन्ने वेसले हां और किन्नी को सी संभाल कर दे हां क्योंकि एक यह जगा है जिते साड़ा पहला सिक्का जार जड़ा के आज टक पूरे पारत विच्छों खत्म नहीं किता जा सिकी हो बंदा सिंग बादर ने तेंसो साल पहले कर देता सी तो इतों ही ओप जया सी थै पहाड़ी राज़िया थे और विच्छों हंदा हंदा कि उस तो पहाड़ा में विच भुठा रहा थै अखीर ते आ ने लिखिया है वो जो मैं आप जीनों सुनाया है तक्रीबन उसे तरंदाई है ए इतियासा के लाका है साड़े लई ते होनो थे एक वड़ा गुर्द्वारा बनना शुड़ू है एजड़ा आप जीनों फोटो देवे चिट्टा जया गुंबत देस रहा है इन नवा पांच एकर दी जमीन इस लोगा ट्रस्ट वलों खरीदी गई है ते ओ एक गुर्द्वारा बनवा रहे हैं इस तो अगे कंस्ट्रक्शन दा वही एक सीन है जी एक कंस्ट्रक्शन लेफ्ट साइड होते चल रही है ते सज्जे पास से उदा बोर्ड लगा होया है तो एस सार जो अलाका है रड़ा मैदान है जंगल है रिजर्व फॉरेस्ट है इते आवाजाई नहीं है इते तक पहुंचन दे लईवी कुछ समा पैदल चलके ही या मोटर साइकल वगारा टू वी लड़ते चलके ही उते पहुंचना पेंदा है पकी सड़क नहीं है तो ए मुक्त और इस तरह दी हालात है आज लोगर जो सड़ारा दे कोल सड़ा मुखलिस गड़ता स्थान जो पहली सिख राइदी राइटामी सी उदी एक कंडिशन है वाईगर जी का खालसा वाईगर वाईगर जी की फते तानवाद वीर जी आप जिने ए बड़ा जिड़ा एक आस अक्षा होगे ते ओधी असी एन्नी समय सदियां भीतन तक भी उदी सबाल ना कर सकी है जे होन कंस्ट्रक्शन शिदू है यह मोटरेबल रोड नहीं है यह बड़ी बड़ी साडिली नमोशी दकार में ते जेकर असी अपने इतियास प्रती के नहीं वेसले हैं ते शायद ऐसे करके सा कोई ना कोई मुसीबत गाइब गाइब पही रहन दी तो जिसना वी दिटेल रस्ती है एक बहुत ही साडिली एम इतियास का स्थान है और एदेवाल सानू फॉरन और पेश्तरते आंग जाने चाहिए और असी कोशिश करिए बेशक रस्ता होखा है पर फिर भी सानू यह पूंच सकी है वो थे पूंच यह जाके उस जगह देश्शन करिए और उस जो अपने योगदाने उपास किए क्योंकि एक एड़ी वड़ी अनमुली ते आस्ट गवाई साड़ी जड़ी है और तक अनगोली जईए ते होन असी उन्नों जे आजे भी सानू थोड़ी कोश आजाए जैसे उन्हों अपने सही उसे शान शोकत नाल काइम कर सकी है इस अद्रूबी अर्दास है संकागी बेन की